Hi, this is Poonam Sharma and welcome to Sadbhavna News. देश के सबसे बड़े वाणिज्यिक बैंक SBI ने लागत कम करने के लिए एक स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति योजना यानी वीआरएस तैयार की है। बैंक के लगभग 30,190 कर्मचारी इस योजना के पात्र हैं। अभी मार्च 2020 तक SBI में कर्मचारियों की कुल संख्या दो दशमलव उनचास लाख है, जो पिछले साल दो दशमलव सत्तावन लाख थी। सूत्रों के अनुसार बैंक ने वीआरएस योजना का मसौदा तैयार कर लिया है और निदेशक मंडल की मंजूरी की प्रतीक्षा की जा रही है। प्रस्तावित योजना दूसरी पारी टैप वीआरएस 2020 का लक्ष्य बैंक की लागत में कमी लाना और मानव संसाधन का अधिकतम इस्तेमाल करना है।
ये योजना हर वैसे स्थायी कर्मचारियों के लिए है जिन्होंने बैंक के साथ काम करते हुए 25 साल बिता दिए हैं या जिनकी उम्र 55 साल है। योजना एक दिसंबर को खुलेगी और फरवरी तक उपलब्ध रहेगी। उसके बाद वीआरएस आवेदन स्वीकार नहीं किए जाएंगे। प्रस्तावित पात्रता शर्तों के अनुसार बैंक में कार्यरत ग्यारह हज़ार पाँच सौ पैंसठ अधिकारी और अठारह हज़ार छह सौ पच्चीस कर्मचारी योजना के पात्र होंगे। बैंक ने कहा कि अनुमानित पात्र लोगों में से यदि 30% ने योजना का चयन किया तो जुलाई 2020 के वेतन के हिसाब से बैंक को सोलह सौ बासठ दशमलव छियासी करोड़ रुपए की शुद्ध बचत होगी। योजना चुनने वाले कर्मियों को बचे कार्यकाल का 50% अथवा पिछले 18 महीने में उन्हें कुल वेतन में से जो कम होगा उसका एक मुश्त भुगतान किया जाएगा। इसके अलावा उन्हें Gratuity, Pension, भविष्य निधि और चिकित्सा लाभ जैसी सुविधाएं भी मिलेंगी। हालांकि Bank Union प्रस्तावित वीआरएस योजना के पक्ष में नहीं है। National organisation of bank workers के उपाध्यक्ष अश्विनी राणा ने कहा, एक ऐसे समय में जब देश Covid 19 महामारी की चपेट में है, ये कदम प्रबंधन के मजदूर विरोधी रवैये को दर्शाता है।
Powered by Arthros Clinic, a dedicated center for arthroscopy and sports injuries.